हेलो फ्रेंट स्वागत है आपका हमारी चैनल स्विल मंत्रा में आपके बीच में किसी साथी ने मेरे पास एक क्वेश्चन बेज़ा है आए उस क्वेश्चन को सॉल करते हैं और देखते हैं इंसर क्या आता है question हमारा है the in-situ percentage-wise a sand deposit is 32% for determining the density index dried sand from the stratum was first filled loosely in a 100 cm cube mould and was then vibrated to give a maximum density the lid is the 1610 gram and dense dry mast at maximum compaction पला सब elét выглядит on the transaction was found to be 980 the determine risk if the specific gravity of psychopath 15 G Bros. इंदी आपbles संद टीआ आधी बात करते हैं कि एंपने या दिया गया है त्याम दीया गया पर्सेंटेज इसको बतादे, wide ratio ने दिया गया है, percentage परसेंटे जिए गया है, porosity, यहां पर दिया गया है, n इक्वल तू 34%, क्योंकि बाइसा आती है, यहां को बोलते हैं, यह 0.34%, सिसको मेखने है 0.34, decimal अगर हम लिखना चाहें और आगे क्या बोला गया फॉवार डिटर्माइनिक देशंती इंडेस हम को यहाँ पर आइडिग यहाँ पर डेंसिटी इंडेस निकालना है आइडिग क्या होगा हमारा बोला गया कि हमने जो मॉल्ड लिया गया उसका जो वैलूम था आया 1610 मलब की लूज हम लिए सकते हैं जो एम आया इसको लूस में बता दें लॉज इस्टेट में वहाई 1610 ग्राम और जब मास आया जो इसको साल करते हैं पहले हम को निकालना पड़े बात करें यहां पर इक्वल टो होता है यहां पे यहां पर दीया रखें यहां ऐहां पर होगा आप साथ ही हमको density and density निकालने के लिए हमको maximum वाइडेसी और minimum वाइडेसी निकालना है इसके लिए हमको क्या करना पड़ेगा पहले हम gamma d max मतलब कि dry density max condition में और dry density minimum निकालेंगे तो gamma d max बात करें तो gamma d max हमारा कब होगा यह देहां दीजिएगा gamma d max दब आएगा ग्राम पर cc अब साथ हो जब gamma d max होता है जब हमारा dry density maximum होगा तो उसमें वाइडेसी क्या होगा minimum होगा तो वह साथ क्यों बात करें आई बात करते हैं उसका और लिए सकते हैं गामा d max इक्वल टो लिए सकते हैं 2.67 multiply by gamma w, gamma w हम यहां पर ले रहें 1 gram पर cc गामा w हमने क्या ले लिया महां लेजी यहां पर लेते हैं gamma w 1 gram पर cc हम ले रहें यहां पर हो जाएगा 1 plus e minimum को यहां पर निकालना है अगर इसको और साल्व करें तो हमारा हो जाएगा gamma d max 1.98 1.98 इक्वल टो यहां पर हो जाएगा 2.67 multiply by 1 upon 1 plus e minimum अब इसमें क्या करेंगा अगर हम e minimum की बात करें e minimum कैसे निकालेंगा तो हमारा हो जाएगा 2.67 divided by 1.98 minus 1 यहां पर हमारा minimum वाइट रिस निकाल गया आएगा जो होगा इसको हम राइट डाउन कर सकते हैं यह minimum हमारा आएगा 0.348 इसी पकार हम निकालेंगे क्या gamma यहां पर e max निकालेंगे उसके निकालना पड़ाएगा gamma d minimum की बात करेंगा तो यह हमारा हो जाएगा देखिए यहां पर यह वाला minimum मैं जबला हमारा जो मास था सबसे काम आया था 1610 ग्राम 1610 divided by 1000 यह हमारा आएगा 1.61 ग्राम पर cc आई हम बात करते हैं यहां पर e max निकालते हैं इसे हमने पिछले में निकाला था इम इसे क्लिट मार के हो जाएगा जी गामा डबलू अपान गामडी अब यहां पर क्या रखेंगे जब हमारा डेंसिती मिन्मम होगी तो हमारी जो वाइडरस्टी उसमें जो पोर्सों को जाता होंगे यहां पर e max निकलेगा माइनस वन तो यहां पर क्या होगा 2.67 अपान इसको सालू करते साथ हो तो इमक्स हमारा निकल के आता है 0.658 तो यह हमारा यहां पर प्लाई करेंगे साथियों इसको i b से भी दिनोट करते हैं ध्यान दीजेगा इसके लिए फर्मूला होगा है e max माइनस e अपान e max माइनस e minimum यहीं साथियों यहां पर रखेंगे अगर हम इसको साल करते साथियों तो आई अभी की value put up करते हैं यहां पर e max हमने निकाला है 0.658 माइनस e normal जो हमने निकाला था वह अपने यहां पर निकाला है साथियों 0.515 यहां पर हो जाएगा 0.515 अपान e max हमने निकाला फिर वही चीज 0.658 माइनस e minimum हमारा है 0.348 अब इसको साथियों साल करते हैं तो यह हमारा आता है 0.143 divided by 0.31 अब हमारा यहां पर जाएगा देंसिटी इंडेस की बात कर साथियों तो आता है 40 0.463 इसको परसेंड़ें करना चाहें तो यह हमारा आइडी हो जाएगा देंसिटी इंडेस इसको बलते हैं 46.3 परसेंट तो साथियों यह हमारा एंसर आता है इस क्वेश्चन का यह हमारा क्वेश्चन इसका साल होता है यादि आपका से कोई क्वेश्चन हो तो हमारा पास दे सकते हैं मैं फुरी क्वेश्चिस करूँगा उसका वीडियो से प्रवाइड करवाने का चाहतियों फिन मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक लिए धन्नवाद जाहीं